दुनिया में आज जो महामारी फैली है कोरोना, उससे हम सब बुरी तरह से प्रभावित हैं और वैज्ञानिकों से लेके राजनेताओं, प्रशासकों और आम लोग किसी को भी ये जल्दी समझ में नहीं आ रहा है कि ये बीमारी क्या रंग रूप लेगी और कहाँ जाके हमको छोड़ेगी, दुनिया को छोड़ेगी। अपने यहाँ भी देर से ही सही लेकिन बड़े पैमाने पे भारत सरकार ने कोशिश शुरू की लॉकडाउन के साथ कि कैसे इस महामारी पर रोक लगाया जाए। और रोक लगाने के दो ही तरीके जो तब प्रचलित थे, उनमें एक लॉकडाउन था, दूसरा टेस्टिंग का तरीका था। <clears throat> अब टेस्टिंग भी बड़े पैमाने पर शुरू हो गई है। देर से ये इसमें देर ज़रूर हुई है लेकिन ये बड़े पैमाने पर शुरू हो गई है। उसके नतीजे आने लगे हैं। लॉकडाउन के नतीजे क्या आए, ये अभी भी रिव्यू का एक आ, मसला है कि उससे बीमारी रुकी या और ज़्यादा फैलती। प्रधानमंत्री बता रहे हैं कि बीमारी और ज़्यादा फैलती और ज़्यादा लोग मरे होते अगर लॉकडाउन नहीं होता। उन नतीजों की चर्चा हम अभी नहीं करेंगे, वो बीमारी की चर्चा नहीं करेंगे, उसमें हमारी विशेषज्ञता नहीं है। लेकिन बीमारी के साथ अपने मुल्क में, सारी दुनिया में इस किस्म की चीज़ें कम दिखाई दे रही हैं। अपने मुल्क में जो पॉलिटिक्स शुरू हुई है, और पॉलिटिक्स सिर्फ सत्ता की पॉलिटिक्स नहीं, पॉलिटिक्स बड़े पैमाने पे समाज में अलग अलग ढंग से अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाने की, और इन्फ्लुएंस बढ़ाने के तौर तरीके में घटिया चीज़ों का इस्तेमाल करना, ये अपने यहाँ बहुत बड़े पैमाने पर शुरू हुआ है। और उसका क्या नतीजा होगा, कई चीज़ों में लगता है कि वो नतीजा शायद कोरोना से ज़्यादा नुकसानदेह होगा और महामारी तो रुकेगी और कल को विदा होगी, लेकिन ये जो बीमारियाँ इस समय लग रही हैं वो कई लेवल पे बहुत दिन तक परेशान करेंगी। और ऐसी बीमारियाँ उसी दिन से शुरू हो गई हैं जिस दिन से लॉकडाउन शुरू हुआ है। हमने देखा है कि दूसरे तीसरे दिन से ही जब प्रवासी मजदूरों का यहाँ से पलायन शुरू हुआ तो फिर किसने क्या रोल निभाया, ये पर्दे के पीछे ही आज तक भी है। अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली से लोगों को भगाया, फिर योगी जी ने उनको अपनी बसें उपलब्ध करा के उत्तर प्रदेश में अलग जगहों पे पहुंचाया, बिहार बॉर्डर पे पहुंचाया। ये मसला क्या है ये अभी तक साफ नहीं है, लेकिन इस पे पॉलिटिक्स हुई। तुरंत अरविंद केजरीवाल हीरो से विलेन बन गए। शुरू में तो लगा कि अरविंद केजरीवाल और योगी सबसे तत्पर मुख्यमंत्रियों में हैं इसको संभालने में, लेकिन तुरंत वो विलेन बन गए और चारों ओर से उनको गाली मिलनी शुरू हो गई। जैसे उन्होंने बसें उपलब्ध करा के लोगों को दिल्ली खाली कराने की कोशिश की, और ये कोशिश लॉकडाउन को समाप्त करने की और उसको फेल कराने की थी, मनुष्यता के खिलाफ थी, गरीबों के खिलाफ थी। और जब योगी जी ने यही काम किया तो लगा कि और योगी जी ने, मैं मानता हूँ कि योगी जी और अगर अरविंद ने भी किया है तो ये ठीक किया कि माइग्रेंट्स को उस समय निकाल के उनके घर पहुँचा दिया जाए, क्योंकि 40-50 दिन का लॉकडाउन दिहाड़ी मजदूरों के लिए बहुत भारी चीज़ है और हम देख रहे हैं किस किस्म का हाहाकार मचा हुआ है सारी समाज की और धार्मिक संस्थाओं की और सरकारी कोशिशों के बावजूद। तो उस प्रकरण को ना चर्चा करें, पहला यही कि ये झगड़ा क्या है और इस झगड़े में हमने देखा है कि डीटीसी बस ड्राइवरों पे मुकदमा भी हो चुका है ऑलरेडी। अभी ये नाटक फिर कोटा से अपने विद्यार्थी हटाने पे और फिर दूसरे राज्यों से अपने मजदूर हटाने पे शुरू हो गया है, तीर्थयात्रियों को हटाने पे शुरू हो गया है और वो चल रहा है, उसमें सब एक दूसरे का। तभी संजोग से तबलीगी जमात की बेवकूफ़ियों से बड़े पैमाने पे बीमार लोग समाज में फैले, बीमार हुए और समाज में सब जगह फैले और वो विस्तार इतना ज़्यादा था कि हमारे यहाँ बीमारी का एक बड़ा की एक बड़ी वजह तबलीगी जमात का वो मजलिस अपने जगह जो दिल्ली में उन्होंने आयोजन किया था, वो आयोजन बनता दिख गया, वो सोर्स सबको दिखाई दिया, तबलीगियों को भी दिखाई दिया होगा, बाकी समाज को भी दिखा। लेकिन उस बहाने फिर हिंदू मुसलमान का खेल शुरू हुआ बड़े पैमाने पे। वो खेल अभी चल रहा है, वो खेल ख़त्म नहीं हुआ और वो खेल आते आते यहाँ तक आ गया कि सब्जी वालों की बिरादरी पूछ के सब्जी खरीदा जाए, दुकानदार की बिरादरी पूछ के पूछ पूछा जाए। और जब इधर तबलीगी जमात के लोग अचानक ये दिखा कि वो ठीक होके जब निकलने लगे तो उसमें से कुछ लोगों का खून प्लाज्मा थेरेपी के लिए लिया गया। तो प्लाज्मा थेरेपी में सफलता मिलती दिखे, हालांकि प्लाज्मा थेरेपी कोई बहुत साफ तौर पे अभी तक घोषित कोई ऐसा इलाज नहीं है कि उससे सब ठीक ही हो जाए। तो प्लाज्मा थेरेपी का मसला जैसे ही थोड़ा आया और तबलीगियों ने बढ़ चढ़ के फिर अपने ऊपर लगे आरोप को साफ करने के हिसाब से ये दिखाया कि हम प्लाज्मा देना चाहते हैं, खून देना चाहते हैं, तो फिर भारत सरकार ने तुरंत उस पर कहा कि नहीं, अभी ये मसला नहीं है और इस मसले पे भी अभी पॉलिटिक्स चल रही है। लेकिन इसी बीच एक पॉलिटिक्स का दूसरा रूप दिखा पालघर में, महाराष्ट्र में दो साधुओं को और उसके ड्राइवर को लोगों ने बच्चा चोर समझ के मार दिया। उस पर लगातार पॉलिटिक्स शुरू हो गई महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ और हिंदुओं पे आक्रमण और इस सवाल को। दूसरा जमात जो अब तक बहुत हिंदूवादी पॉलिटिक्स से अपने को के विरोधी मानता है या उसके से अपने को दुखी मानता था, उसको लगा कि ये कोई मसला ऐसा है जिस पे मुंह छुपाना चाहिए। और हम देख रहे हैं कि वो टीवी पे भी किस किस्म से चर्चा में आया, फिर बाकी भी पॉलिटिक्स में कैसे आया उस पे, बल्कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी ने सीधे सीधे अपने दूसरे काउंटर पार्ट को कहा कि उस पे मैंने उस पे दखल दूसरे राज्य के काम में एक मुख्यमंत्री दूसरे के यहाँ ऐसा क्यों कहेगा, और जबकि उसका कोई सीधे वहाँ ऐसा इंटरेस्ट नहीं है।
संजोग से जिस दिन संघ परिवार और पूरा का पूरा हिंदुत्ववादी ग्रुप पालघर के साधुओं के लिए दिया जलाने वाला था, उसी दिन उत्तर प्रदेश में दो साधुओं की हत्या भी हो गई। अब ठीक उलट के ये पॉलिटिक्स वहाँ से महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने योगी को फिर उसी किस्म की सलाह दे डाली जो योगी ने उनको दी थी। ये पॉलिटिक्स एक चल रही है। हमने देखा है कि माइग्रेंट्स को लाने ले जाने की पॉलिटिक्स अभी पैसों की पॉलिटिक्स नहीं शुरू हुई है, लेकिन करप्शन के केस सामने आने लगे। अब इसमें इतने दबे छुपे ढंग से चीज़ें आने लगी हैं सब जगह। खास तौर से मैं कहूँगा कि ये जो बंटवारा समाज का करने की कोशिश हो रही है, एक बंटवारा अभी अचानक और भी दिख रहा है कि जब लॉकडाउन की सख्ती हुई और जगह जगह हॉटस्पॉट बनाए गए या दिखे कि ये हॉटस्पॉट हैं, यहाँ से बीमारी निकल रही है, तो उन हॉटस्पॉट को घेरने की पॉलिटिक्स शुरू हुई और घेरते घेरते आज की तारीख में ये है कि राज्यों की बाउंड्री सील होनी शुरू हो गई। आंध्रा में तो बाजाबता दीवार बना के, कहीं खंदक खोद, उड़ीसा में खंदक खोद के बाउंड्री बनाई गई। हरियाणा और दिल्ली, दिल्ली और नोएडा, दिल्ली और गाजियाबाद, इन सब बॉर्डर्स पे बॉर्डर सील होने लगे हैं। इवन नोएडा में तो उस दिन रिपोर्ट ये थी कि जो केस आ रहे हैं इसके टेस्ट के, कोरोना के जो टेस्ट के नमूने लिए गए हैं, उन नमूनों को उत्तर प्रदेश में नोएडा जाने से रोका गया, डॉक्टरों को ड्यूटी पे जाने पे रोका गया। तो अब कायदे से इस बीमारी को मिलजुल के लड़ना चाहिए, क्योंकि अभी बीमारी का ओर छोर कहीं दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन इसमें हर किस्म की बेवकूफ़ियां शामिल होनी शुरू हो गई। इसका नुकसान बहुत साफ एक तो किसानों को दिख रहा है क्योंकि उनका प्रोडक्ट नहीं आ पा रहा है, आम ग्राहक को दिख रहा है क्योंकि उसको सस्ती चीज़ें नहीं मिल रही हैं जो चीज़ें उसको सामान्य ढंग से मिलनी चाहिए। लेकिन उससे ज़्यादा बड़ा दीर्घकालिक नुकसान ये है कि समाज राज्यों के बेसिस पे, धर्म के बेसिस पे, अगड़े पिछड़े के बेसिस पे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है और कोरोना बीत जाने के बाद भी ये विभाजन जल्दी ख़त्म होंगे इसके लक्षण नहीं है। तो अभी जब मिलजुल के पॉलिटिक्स करनी थी, मिलजुल के शासन करना था, मिलजुल के इस बीमारी से लड़नी थी, तब इस किस्म की रोक टोक का मतलब ये है कि आप कायदे से आपको चिंता इस बीमारी की नहीं है, आप बहुत छोटे स्वार्थों की पॉलिटिक्स कर रहे हैं। तो जो लोग भी शीर्ष पे हैं उनको तुरंत ये सोचना चाहिए कि ये दौर पॉलिटिक्स को थोड़े दिन रोक के चलाने का है। और कई दफ़े ये दिखाई भी देता है कि प्रधानमंत्री जो कहते हैं उनके साथ लगभग पूरे देश की सहमति होती है, सारे चीफ मिनिस्टर्स की सहमति होती है। लेकिन ये जो बारीक पॉलिटिक्स से एक दूसरे को काटने का खेल चल रहा है, ये तुरंत बंद होना चाहिए। आज की बात इतनी।
सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube चैनल The Front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।